Prevention of corruption act 1988, a short recap. Chapter पाँच चैप्टर है टोटल और इसमें थर्टी वन सेक्शन है। तीसरा चैप्टर है जो आपका सेवन से लेके सिक्सटीन तक है। पांचवा चैप्टर होगा जो आपका नाइनटीन से लेके थर्टी वन तक होगा। थर्टी वन रिपील हो चुका है। डेट है नाइन्थ ऑफ सितंबर 1988। एक्ट का नाम है फोर्टी नाइन एंड प्रियम्बल इसका वर्ड है consolidate and amend, defined word नहीं यूज़ है। ठीक है, ऑल इंडिया ये अप्लाई होगा, आउटसाइड इंडिया भी ये अप्लाई होगा। डेफिनेशन में इसके इलेक्शन ए में डिफाइंड है, बी में पब्लिक ड्यूटी, सी में पब्लिक सर्वेंट। बारह टोटल डेफिनेशन है। इसमें आपका arbitrator, court of justice, president, secretary, ये सब लोग आ जाएंगे। Then chairman है कोई सर्विस कमीशन का, यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर, लेक्चरर, ये सब आ जाएंगे। डी अनड्यू एडवांटेज है, तो क्या gratification other than legal remuneration, ठीक है, ये अनड्यू एडवांटेज हो जाएगा। Then appoint special जज किसके पास पावर है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है। तो इस एक्ट के अंदर में कोई ऑफेंस है, कॉन्स्पिरेसी, अटेम्प्ट, अबेटमेंट, ये सब आ जाएगा इसमें। और कौन इसके लिए एलिजिबल होगा स्पेशल जज के लिए? सेशंस जज, एडिशनल सेशंस जज या असिस्टेंट सेशन जज, जो कि सीआरपीसी में अपॉइंट होते हैं। ठीक है, तो ट्राई होगा स्पेशल जज के द्वारा। एरिया इनका स्पेसिफाइड होता है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। सेंट्रल गवर्नमेंट कितने भी जज अपॉइंट कर सकती है इसमें। ठीक है, then कोई इस POCA prevention of corruption act के साथ में कोई सीआरपीसी के अंडर में भी ऑफेंस आ रहा है जो कि ट्राई किया जा सकता है, तो उधर भी ये आ, कर सकते हैं, ट्रायल कर सकते हैं। और इसका जो कंक्लूज़न होगा वो दो साल के अंदर होगा, बट यदि बढ़ाना है तो छः महीने आप बढ़ा दीजिए, एंड एग्रीगेट फोर ईयर। पाँचवें में प्रोसीजर है, फिफ्थ में procedure and power of special जज। तो कॉग्निजेंस लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? So a special जज may take cognizance of offence without the accused being committed to him for trial. बिना कमिट किए कॉग्निजेंस लिया जा सकता है। ठीक है, कैसे करेंगे? For the trial of warrant case by magistrate. Pardon की ज़रूरत है तो पार्डन दीजिए एंड थ्री ज़ीरो सेवन अप्लाई करके। Then special जज को कोर्ट ऑफ सेशन माना जाएगा, जो प्रोसिक्यूशन कंडक्ट करेगा उसको पब्लिक प्रोसिक्यूटर। थ्री ट्वेंटी सिक्स और फोर सेवेंटी फाइव सीआरपीसी इधर भी अप्लाई होगा। ठीक है, कोई भी सेंटेंस दिया जा सकता है। And as per subsection six power and function exercise by exercisable by district जज। सिक्स में समरी ट्रायल के बारे में दिया गया है। ठीक है, एंड टू सिक्सटी टू से टू सिक्सटी फाइव वाले प्रोविज़न इधर में अप्लाई होंगे। और जब भी इम्प्रिजनमेंट देना होगा स्पेशल जज को, तो उस केस में एक साल से ऊपर नहीं देगा। ठीक है, और केस का कैसे चलना है? Trial of warrant case by magistrate चलना ही है। कोई भी अपील नहीं होगी यदि समरी ट्रायल में एक महीने की सज़ा प्लस दो हज़ार रुपये का फ़ाइन अलॉट किया गया है तो।
और any order under section 452 of the said code, यदि 452 में कोई ऑर्डर आया तो भी उसकी अपील नहीं होगी। सेवन में है offence relating to public servant being bribed, तो जब पब्लिक सर्वेंट करता है तो सेवन लग जाता है, उस केसेस में हो जाता है three to seven year. Seven E है कि जब कोई प्रॉमिस करता है कि I will influence to public servant, किसी ने किसी एक पर्सन ने दूसरे से पैसा लिया कि that I will influence the public servant, या उस अपने पर्सनल इन्फ्लुएंस करूँगा, corrupt public servant by corrupt और इलीगल मीन्स, सो उस केस में सेवन ए अप्लाई होता है। इसमें भी वही fine three year to seven years. Eight में है कि जो पब्लिक सर्वेंट को ब्राइब देता है, सो उस केसेस में जीरो टू सेवन ईयर होता है, मिनिमम नहीं दिया गया है। एक इसमें चीज़ एग्जेम्प्ट की गई है कि मान लीजिए कोई आप कंपलसरी में कर रहे हैं, कंपलसरी आपकी मजबूरी है किसी चीज़ को देना, लाइक लाइक हॉस्पिटल में एडमिट कराने के लिए आपको एडवांस में देना पड़ता है, उस केस में आपके ऊपर लाइबिलिटी नहीं क्रिएट होगी। नाइन्थ में है कि यदि कोई यही वाला ऑफेंस कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन करेंगे तो नाइन्थ लगेगा। Commercial organisation incorporated in India, ठीक है, यदि वो इंडिया में करी बिजनेस कर रही है या इंडिया के बाहर कर रही है, सेम यही पार्टनरशिप फर्म के साथ है, और या any association of firm. Business का मतलब हो जाता है ट्रेड या प्रोफेशन। और सब सेक्शन फोर में लिखा है कि offence under section seven A and eight and this section यानी नाइन शैल बी कॉग्निजेबल, तो ये कॉग्निजेबल होगा सेवन ए एट और नाइन, ठीक है। टेन में हो जाता है कि यदि commercial organisation to be guilty of offence meaning thereby कि यदि कोई डायरेक्टर, मैनेजर, सेक्रेटरी इनका कंसेंट या कन्नाइवेंस है तो इनके ऊपर भी लाइबिलिटी क्रिएट होगी। पनिशमेंट का जो होगा वो थ्री ईयर मिनिमम होगा, मैक्सिमम सेवन ईयर होगा, ठीक है। एलेवन में हो जाता है कि आपने अनड्यू एडवांटेज लिया पब्लिक सर्वेंट ने और विदाउट कंसिडरेशन कुछ पे ऑफ नहीं किया, तो उस केसेस में सज़ा के लिए दिया गया है कि minimum six year but maximum it can be five year plus fine. Twelve में है punishment for abetment of offence, उसके लिए आपको तीन से सात साल तक का दिया जा सकता है प्लस फाइन। Then thirteen में है एंड यस थर्टीन में है criminal misconduct by public servant, तो इसमें क्लॉज ई में है कि यदि डिसऑनेस्टली और fraudulently misappropriate और otherwise convert for his own use, ठीक है, कोई प्रॉपर्टी उसको आप अपने यूज़ में ला रहे हो, and B if intentionally enriches himself illicitly during the period of his office, खुद को इनरिच किया during the terms of office, उस केस में ये बी में आ जाता है क्रिमिनल मिसकंडक्ट। फोर्टीन में हो जाता है हैबिचुअल ऑफेंडर, तो पाँच साल से लेकर दस साल तक का पनिशमेंट हो जाता है। एंड फिफ्टीन में है अटेम्प्ट, तो जब भी सेक्शन थर्टीन सबसेक्शन वन का क्लॉज ए और वो है dishonestly or fraudulently misappropriate or otherwise convert for his own use. ऐसा सीन होता है, इसका अटेम्प्ट होता है तो जो पनिशमेंट का होगा वो दो से लेके चलता है फाइव ईयर तक, टू टू फाइव ईयर। सिक्सटीन में देख लीजिए कि matter to be taken into consideration for fixing fine. तो जब भी सेवन, एट, नाइन, टेन, एलेवन या थर्टीन का सबसेक्शन टू या फोर्टीन या फिफ्टीन इनका सब कुछ होगा तो जो भी एक्चुअल मैटर है, जो प्रॉपर्टी है, उसको कंसीडर में, उसको कंसीडर किया जाएगा in order to decide the fine. Chapter four में है इन्वेस्टिगेशन, सेवनटीन है कि person authorise to investigate, DSP का मैटर है तो inspector of police, metropolitan areas of so and so city like Bombay, Calcutta, Madras, Ahmedabad, तो उस केस में एसीपी, और एल्सवेयर है तो डीएसपी के परमिशन चाहिए। ठीक है, तो बिना मेट्रोपॉलिटन या जीएम फर्स्ट क्लास के परमिशन के आप क्या कर सकते हैं, make any arrest therefore without a warrant. ठीक है, then यदि थर्टीन वन बी इसका चल रहा है ऑफेंस तो इसका इन्वेस्टिगेशन नहीं होगा without the order of police officer not below the rank of SP. ठीक है, सेवनटीन ए में है इंक्वायरी और इंक्वायरी और investigation of offence relatable to recommendation made और decision taken by public servant in discharge of official function of duties. तो किसी ने ऑफिशियल फंक्शन में यदि अपना डिस्चार्ज करते हुए कुछ भी किया है और, और अब इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट करने की ज़रूरत है तो बिना प्रीवियस सैंक्शन के नहीं होगा। तो यदि सेंट्रल का बंदा है तो यूनियन गवर्नमेंट, स्टेट का है तो स्टेट गवर्नमेंट, या कोई अदर पर्सन है तो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो उसको रिमूव करने के लिए कैपेबल हो, right. And the concerned authority shall convey its decision within three month. तो तीन महीने के अंदर डिसीजन दे देगी, which may for reason to be record, recorded in writing by such authority be extended by a further period of one month. ठीक है, तो ये सेवनटीन ई है, ये सेवनटीन बी सी, ये सब स्टेट अमेंडमेंट है। Then eighteen, eighteen is about power to inspect bankers book. तो जिसको इन्वेस्टिगेट करने का पावर होती है उसके पास पावर होती है इंस्पेक्ट कर, कर सके बैंकर्स बुक को, बट इसमें परमिशन चाहिए सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस एसपी की। Then eighteen ए है criminal law amend, criminal law amendment ordinance 1944, ये अप्लाई होगा अटैचमेंट अंडर दिस एक्ट। तो chapter four A attachment and forfeiture of property. Then nineteen में आ जाता है previous sanction necessary for prosecution. तो जब भी सेवन, इलेवन, थर्टीन, फिफ्टीन इनके रिगार्ड में कोई ऑफेंस जो कि कॉग्निजेबल है तो उस केस में परमिशन के रिक्वायरमेंट की जब ज़रूरत पड़ेगी तो central government for the person जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हो, स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय के लिए स्टेट गवर्नमेंट, या अदर पर्सन के लिए वो अथॉरिटी जो उसको रिमूव करने के लिए कॉम्पिटेंट हो। ठीक है, एंड then यदि इसमें तीन महीने के अंदर में आपको जो भी सैंक्शन होगा वो देना पड़ेगा, बट यदि लीगल कंसल्टेशन के रिक्वायरमेंट है रिक्वायरमेंट है तो एक महीने ही एक्सटेंड किया जा सकता है। And subsection two, as per subsection two यदि डाउट है कि कौन परमिशन देगा, so that that government और authority which would have been competent to remove the public servant from his office, तो जो कॉम्पिटेंट होगी उसको रिमूव करने के लिए वो देगी। और कोई भी डिसीजन अपील में ऑल्टर नहीं होगा, रिवर्स नहीं होगा until unless there is a failure of justice हो रहा है। और कोई भी कोर्ट मैटर को स्टे नहीं करेगी, कोई इंटरलॉकेटरी ऑर्डर नहीं पास किया जाएगा। Then twenty is about presumption where public servant accept any undue advantage. तो ये सेवन और सेक्शन इलेवन सिर्फ यही दो सेक्शन के रिगार्डिंग में है और इसमें शैल प्रिज्यूम है। ट्वेंटी वन में accused person to be competent witness, तो कॉम्पिटेंट विटनेस है, ओथ में होगा और ये उसके खुद के रिक्वेस्ट पे होगा जब वो खुद रिक्वेस्ट करेगा। बट यदि नहीं करता है, फेल कर देता है, तो उसके अगेंस्ट में आप इस चीज़ को नहीं यूज़ करेंगे। ठीक। ट्वेंटी टू में है C R P C nineteen seventy three to apply subject to certain modification, कुछ मॉडिफिकेशन करके ये सी आर पी सी अप्लाई होगी। लाइक टू फोर्टी थ्री में कि पहले लिखा था the accused shall then be called upon, बुलाया जा सकता है। उसके बाद अब इसमें क्या होगा, the accused shall then be required to given in writing at once और within such time as the court may allow. ठीक। Then start with twenty three, that is particular in charge in relation to the offence. Charge होगा तो क्या बताएंगे, चार्ज होगा तो आप उसमें डिस्क्राइब करिए प्रॉपर्टी के बारे में, ठीक है। And provided that the time included between the first and last of such date shall not exceed one year. तो वन ईयर के अंदर में जो भी है वो आप बताइए इसमें। ट्वेंटी फाइव हो जाता है military, naval and air force और other laws not to be affected, तो ये सेव हो गया। Then twenty six हो गया स्पेशल जज appointed under act forty six of nineteen fifty two to be special जज। तो जो भी स्पेशल जज appoint under criminal law amendment act nineteen fifty two, तो वो सेक्शन तीन में जो अपॉइंट होते हैं स्पेशल जज वही माने जाएंगे। Then twenty seven is appeal and revision, तो उस केसेस में है कि हाई कोर्ट एक्सरसाइज कर सकता है और high court as if the court of special जज were a court of session, तो स्पेशल जज की कोर्ट को कोर्ट ऑफ सेशन मान के हाई कोर्ट इसमें अपील और रिवीजन का पावर यूज़ कर सकता है। Then twenty eight is about act to be in addition to any other law, तो ये जो एक्ट है prevention of corruption act है, ये एडिशन है अदर लॉज के, किसी अदर लॉज को प्रोहिबिट नहीं करता। ट्वेंटी नाइन में amendment of ordinance thirty eight of nineteen forty four.
Then twenty nine E में है पावर टू मेक रूल, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है रूल बनाने का, लाइक सैंक्शन फॉर प्रोसिक्यूशन कैसे होगा, कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन के लिए क्या गाइडलाइन होगा, तो ये सब रूल बनाने का पावर ट्वेंटी नाइन ई में है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। थर्टी पे रिपील हो जाता है। रिपील दो चीज़ें होती है, prevention of corruption act and criminal law amendment act 1952। Then thirty one हो जाता है omission of certain section of act 45 of 1860, that is IPC. तो इसमें कौन सा सेक्शन रिमूव होता है, 161 से लेके 165 E. So this was all about the recap of Prevention of Corruption Act. For any kind of suggestion, comment below. Thank you so much.